Hello friends, welcome back to my channel. तो दोस्तों, आज मैं हाल ही में मैड डॉग्स की चौथी फिल्म stree 2 को एक्सप्लेन करने वाली हूँ, जिसमें इस बार सरकटे नाम के एक दानव का आतंक दिखाया गया है। इसके फर्स्ट पार्ट में स्त्री का आतंक जो पुरुषों को अपना शिकार बनाती थी, पर इस बार ये आतंक स्त्रियों पर होगा। सरकटा स्त्रियों को अपने कब्जे में लेगा। अब कैसे क्या होगा ये जानने के लिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के मूवी स्टार्ट करते हैं। तो मूवी की शुरुआत होती है ठीक वहीं पर जहां पर स्त्री पार्ट वन खत्म हुई थी, यानी कि चंदेरी शहर को दिखाते हुए, जहां पर स्त्री एक बार फिर से आती है, लेकिन इस पर वहां पर उसको सम्मान दिया गया था, वहां पर उसका पुतला बना था, साथ ही लिखा हुआ था कि ओ स्त्री रक्षा करना, जिसके चलते स्त्री वापस लौट जाती है। फिर हम देखते हैं कि जंगल के बीच पत्थर तोड़ के कोई निकला है, यानी कि कोई भयानक शक्ति जाग चुकी है। इसके बाद एक लड़की रात में सिगरेट पीते हुए घर से बाहर आती है कि तभी एक भयानक शॉल से ढका हुआ व्यक्ति अपना सिर नीचे फेंकता है और ये सर इस लड़की के पास आता है, लड़की को खींचकर सीधा अपनी दुनिया में एक पोर्टल के जरिए ले जाता है। इसके बाद कुछ साल बीत जाते हैं और अब तक चंदेरी में स्त्री का आतंक खत्म हो चुका था। लड़कियां लड़कों को स्त्री बनाकर डर रही थी, मस्ती कर रही थी और मॉडर्न सोच की भी हो गई थी। चंदेरी में स्त्री का बड़ा पुतला बनाया गया था उसको सम्मानित करने के लिए। जिसके बाद एक दिन रुद्र भैया को एक डाकिया वाला खत लेके आता है। वहीं दूसरी तरफ विकी श्रद्धा की याद में छत पर बैठा होता है और उसे इमेजिन कर रहा होता है। वो श्रद्धा को किस करने वाला होता है कि तभी उसे जोर का चांटा लगता है। असल में वो श्रद्धा नहीं बल्कि रुद्र होता है जो डाकिया वाली चिट्ठी लेके आया होता है। रुद्र विक्की को चंदेरी पुराण की किताब दिखाते हुए कहता है कि वो आएगा, या यूँ कहो कि आ चुका है। अभी भी चंदेरी पर खतरा टला नहीं और नई समस्या आने वाली है, लेकिन विक्की इस बार यकीन नहीं करता और रुद्र को भगा देता है। विक्की श्रद्धा को अभी तक भूल नहीं पाया होता है, वो उसे सच्चा प्यार करता है और किसी और लड़की के बारे में वो कभी नहीं सोचता। अब एक रात बिट्टू अपनी गर्लफ्रेंड चिट्टी को उसके घर पर उसे लोरी गाकर सुना रहा होता है और विक्की बाइक पर बाहर बैठा होता है। बिट्टू चिट्टी को सुलाकर वापस आता है कि तभी वह भयानक दानव आता है और चिट्टी को उठाकर अपने साथ ले जाता है, जिसको कोई भी रोक नहीं पाता। यानी कि अभी तक यह दानव जितनी भी लड़कियों को उठा के ले गया वो चोरी छुपे लेके गया, पर इस बार काफ़ी शोर शराबा कर गया था, जिससे कि टाउन के अंदर बातें फैलना शुरू हो जाए। अब दीवार के अंदर एक बड़ा सा होल बन चुका था, जिसको देखकर ही पता चलता है कि जो कोई भी है वह कम से कम आठ से नौ फीट तक का लंबा होगा। इसके बाद सभी टाउन के लोग चिट्टी को ढूंढते हैं, लेकिन तभी वह रुद्र अपना रिसर्च कर रहा होता है, जिसको एक बड़ा पैर का निशान मिलता है और वहां पर लेटा हुआ भिखारी चिट्टी का मौजा दिखाकर ये कहता है कि वो सरकटा था जो चिट्टी को लेकर गया। इसी बीच विक्की को दूर एक परछाई दिखती है। पास जाने पर असल में वो श्रद्धा होती है, जिसे देख विक्की खुश होता है। यहाँ श्रद्धा विक्की को बताती है कि वो जानती है कि चिट्टी के साथ साथ बाकी शहर की लड़कियों को कौन ले गया। यहाँ स्त्री के महल में श्रद्धा विक्की को दीवार पर एक आकृति दिखाती है, जिसमें कि एक आदमी, एक औरत, एक छोटी बच्ची होती है। अब ये देख विक्की फौरन रुद्र के पास जाता है और उस पुराण के कागज को पढ़ते हुए उन्हें पता चलता है कि चंद्रभान नाम का एक आदमी चंदेरी गांव का मुखिया था। वो सांड जैसा ताकतवर, ऊँट जैसा लंबा और रावण जैसा घमंडी था।
इसके साथ ही वो शराबी और अयासी भी था। उसके हिसाब से औरतों का काम था चूल्हा चौका और कपड़े धोना और आदमियों को सेटिस्फाइड करना। अब ऐसे में एक तवायफ अपने प्रेमी से शादी कर रही होती है तो ये बात चंद्रभान को हजम नहीं होती, इसीलिए उसने उसको और उसके आशिक को मार दिया और यही तवायफ स्त्री बन जाती है जिसने चंद्रभान का गला काट कर उसको और उसके आदमियों को मार दिया था और महल के ही दो गज नीचे गाड़ दिया था। अब ये जान विक्की कहता है कि इस सरकटे को स्त्री ही रोक सकती है और स्त्री को केवल जना ही बुला सकता है, इसीलिए विक्की और बिट्टू जना को बुलाने दिल्ली जाते हैं। यहाँ जना के पास भास्कर यानी कि इच्छाधारी भेड़िया होता है। अब विक्की और बिट्टू जना को झूठ बोलकर चंदेरी लाते हैं। चंदेरी आने के बाद उन्हें मजबूरन जना को सारी बातें बतानी पड़ती है। पहले तो जना स्त्री को बुलाने के लिए मना करता है पर बाद में मान जाता है। इसके बाद रुद्र, विक्की, बिट्टू और जना स्त्री के महल में जाते हैं उसे बुलाने के लिए, लेकिन वहाँ जना को सरकटा उठा ले जाता है। अब जना की ऑलमोस्ट मौत हो चुकी होती है पर किसी तरह जना को होश आ जाता है। होश आते ही जना सबको महल से भागने को कहता है। वो लोग बाइक पर जब भागने लगते हैं तो सरकटा उनका पीछा करता है और जना को अपने कब्जे में लेने की कोशिश करता है। तब जना सरकटे के ऊपर दारू फेंकता है। सरकटे को दारू काफ़ी पसंद होती है तो उसे इंजॉय करता है। और हमने पहले पुराण में पढ़ा भी था कि सरकटा शराबी और अयासी था। खैर जना उस सरकटे को आग से जला देता है, जिसके बाद सभी भाग जाते हैं पर वो सरकटा मरता नहीं। इसके बाद सरकटा उनका पीछा करता है और चारों पर हमला करता है। अब यहाँ पर उन्हें बचाने श्रद्धा आती है। वो अपनी चोटी से उससे मारती है पर श्रद्धा की कोशिश बेकार जाती है क्योंकि सरकटा उससे कई गुना ज़्यादा ताकतवर और शक्तिशाली होता है। खैर चारों सरकटे से किसी तरह बच जाते हैं। इसके बाद रुद्र टाउन की सभी महिलाओं को बताता है कि उनका मॉडर्न होना मतलब सरकटे को न्योता देना, इसीलिए जब तक सरकटे का खात्मा ना हो जाए तब तक उन्हें पुराने सोच वाली महिला बनकर रहना होगा। अब ये जान सारी महिलाएं विक्की को दोष देती हैं कि उसने स्त्री को टाउन से भगाकर सही नहीं किया। जब तक स्त्री थी तब तक पुरुष उनके कंट्रोल में थे, पर अब तो महिलाओं की जान पर मुसीबत आन पड़ी है। इसीलिए सभी विक्की को अपना मसीहा कहती हैं कि एक वही है जो इस सरकटे का खात्मा कर सकता है। और श्रद्धा भी विक्की को कहती है कि उसके अंदर प्यार की शक्ति है, वो बहुत अच्छा है और एक वही है जो कुछ कर सकता है, क्योंकि भविष्यवाणी के हिसाब से एक वही है जो उसको रोक सकता है। श्रद्धा विक्की को एक चाकू भी देती है और कहती है कि उसे इस चाकू से एक बार में सरकटे के सीने में घोंपना होगा। अब इसके लिए विक्की प्रैक्टिस में लग जाता है। अब सरकटे को फंसाने के लिए रुद्र एक नाच गाने का प्रोग्राम सेट करता है जिसमें वो अपनी गर्लफ्रेंड समा यानी कि तमन्ना भाटिया को बुलाता है। अब नाच गाने के दौरान सरकटा वहां आता है। विक्की पूरी हिम्मत के साथ उस चाकू को सरकटे के सीने में स्टैब करने की कोशिश करता है पर कर नहीं पाता।
अब सरकटा सभी आदमियों को पजेस कर लेता है और तमन्ना को ले जाता है, कोई कुछ नहीं कर पाता, यहाँ तक कि उसे बचाने श्रद्धा भी नहीं आती। इसके बाद रुद्र को उस चिट्ठी भेजने वाले का एड्रेस पता चलता है। उस एड्रेस के पते पर जाने पर उन्हें एक आदमी मिलता है जो कि चंद्रभान की फैमिली का था, जो कि अक्षय कुमार होते हैं। वो बताते हैं कि उसी ने पुराण में से सरकटे के बारे में लिखे कागज़ को फाड़ा था और उसी ने उन पन्नों को रुद्र के पास भिजवाया था और बताया था कि सरकटा आएगा। आगे बताता है कि सरकटे को उसी की जगह पर जाके हराया जा सकता है, लेकिन उस जगह पर ना तो पुरुष, ना तो स्त्री और ना ही कोई जानवर जा सकता है, सिर्फ आधे आधे जा सकते हैं। अब ये बात सुन श्रद्धा दिमाग लगाती है और कहती है कि उस जगह पर अर्धनारीश्वर ही जा सकता है, मतलब कि आधा आदमी और आधी औरत। वहीं दूसरी तरफ पूरे टाउन के आदमियों की सोच बिल्कुल चंद्रभान जैसी हो गई होती है। सभी अपने घर की औरतों को घर के अंदर रखते हैं और महापूजा भी खुद ही करते हैं। इसके बाद रुद्र, जना, विकी और श्रद्धा महल में जाते हैं सरकटे की जगह जाने के लिए। श्रद्धा जादू से विकी के अंदर चली जाती है, जिसके बाद वो लोग सरकटे की जगह पर पहुंच जाते हैं। वहीं जना रुद्र को महाभारत के संजय की तरह अंदर हो रही सभी चीज़ों के बारे में बताता है। अब अंदर श्रद्धा विकी को सभी लड़कियों को बचाने को कहती है और खुद की बलि देने को, क्योंकि सरकटे को स्त्री की बलि चाहिए होती है और स्त्री की चोटी श्रद्धा के पास होती है, इसीलिए सरकटे के लिए स्पेशल बलि वाली स्त्री वही है। ना चाहते हुए भी विकी को श्रद्धा की बात माननी पड़ती है। विकी जब बाकी लड़कियों को बचाने जाता है तब सरकटा आके श्रद्धा के मुंह से उसकी सारी शक्ति खींचने लगता है और ऐसा करने पर वहां बंदी सभी औरतों की भी शक्तियां जाने लगती हैं। अब ये देख विकी गुस्से में आता है और सरकटे के सिर को एक बार में दो हिस्सों में काट देता है। पर सबसे शॉकिंग अब ये होता है कि वो सर अब दो हिस्सों में बढ़ जाता है, दो से तीन और तीन से चार। इस तरह जैसे जैसे सर करते हैं वैसे वैसे उनकी संख्या बढ़ती जाती है। श्रद्धा विकी को वो चट्टान में फंसी तलवार दिखाती है जिससे स्त्री ने चंद्रभान का सिर काटा था। वो उसे उस तलवार को निकालने के लिए कहती है क्योंकि एक वही है जो उस तलवार को निकाल सकता है। विकी कोशिश करता है पर निकलती नहीं। इतने में सरकटा विकी और श्रद्धा को मारने वाला होता है कि तभी जना का प्लान बी काम आता है, यानी कि उन दोनों को बचाने के लिए भेड़िया आता है, यानी कि भास्कर। भेड़िया सरकटे के सभी सरों को पूरी तरह से खदेड़ता है। इसके बाद तीनों सरकटे से लड़ने के लिए तैयार होते हैं, पर तभी सरकटे का शरीर वहां आ जाता और सभी सर उसके शरीर में समा जाते हैं। सरकटा अब भयानक रूप में दिखता है जो कि बहुत ही ज़्यादा शक्तिशाली और विशाल होता है। वो सबसे पहले भेड़िया को एक पंच मारकर धराशायी कर देता है जिससे वो इंसानी रूप में आ जाता है। विकी भी दूर जा गिरता है और फिर श्रद्धा को चौंक कर उसकी चोटी उखाड़ देता है। सरकटा श्रद्धा को मारने ही वाला होता है कि तभी वो आवाज़ लगाती है और कहती है कि माँ। जिसके बाद स्त्री आती है और फिर स्त्री और सरकटे में युद्ध शुरू होता है। दोनों एक दूसरे को ज़बरदस्त टक्कर देते हैं। अब यहाँ पर श्रद्धा फिर से विकी को वो तलवार निकालने को कहती है। विकी फिर से कोशिश करता है और इस बार तलवार निकल जाती है। विकी फ़ौरन उस तलवार को स्त्री की तरफ फेंक देता है, जिसके बाद स्त्री उस तलवार से सरकटे के शरीर और सर को लावा में फेंक देती है और इस तरह सरकटे का खात्मा हो जाता है। सरकटे का खात्मा होने के बाद टाउन के सभी पुरुष नॉर्मल हो जाते हैं और सारी गायब हुई लड़कियां भी आज़ाद हो जाती हैं। अब लास्ट में चंदेरी से जाते हुए श्रद्धा विकी को बताती है कि वो स्त्री की बेटी है और महल की आकृति में जिस छोटी लड़की को उसने देखा था वो वही है। ये सुन विकी सोचता है कि ये तो 200 साल से भी ज़्यादा पुरानी बात है। तब श्रद्धा कहती है कि वो सच में एक छलावा है, यानी कि डायन, चुड़ैल या जो कुछ भी कह लो। श्रद्धा कहती है कि वो अपनी माँ की आत्मा को शांति दिलाना चाहती थी, इसीलिए उसने विकी से दोस्ती की, क्योंकि एक वही है जो उसकी मदद कर सकता था। आगे कहती है कि उन दोनों में जो भी प्यार है वो सच्चा है, बस ये प्यार जिस्मानी नहीं हो सकता। इसके बाद श्रद्धा विकी के कान में अपना नाम बताती है। अब वो क्या बताती है ये हमें नहीं बताया गया। इतना कहने के बाद श्रद्धा गायब हो जाती है। अब इसके बाद हमें मुंजिया मूवी का पोस्ट क्रेडिट सीन दिखाया जाता है, जहां जना भास्कर के लिए मुन्नी के कपड़े लाता है, यानी कि ये सीन stree 2 के बाद का ही सीन होता है, जब उसने उसकी हेल्प की थी सरकटे को हराने में। भास्कर को भी श्रद्धा पसंद आ जाती है। अब भास्कर जना को दिल्ली वापस जाने के लिए मना करता है, क्योंकि वो कहता है कि वहाँ पर वैम्पायर है जो कि उसका खून पी सकता है। अब ये बोलने का मतलब आप ये सोच सकते हैं कि हो ना हो मैड डॉग्स वाले वैम्पायर से रिलेटेड नई मूवी लाने वाले हैं। अब इसके बाद एक और पोस्ट क्रेडिट सीन दिखाया जाता है, जिसमें उसी मेंटल हॉस्पिटल में एक आदमी कपड़ा ओढ़े खड़ा होता है और गेट पर कोई अनजान शक्ति किसी की अस्थियां लेके आता है। अब वो अस्थियां अपने आप उस आदमी के पास आ जाती है और वो आदमी जैसे ही उस कलश को खोलता है उसकी सारी शक्तियां आदमी में आ जाती हैं और ये आदमी कोई और नहीं बल्कि अक्षय कुमार होता है। और इसी सस्पेंस के साथ ये मूवी यहीं ख़त्म हो जाती है। तो दोस्तों क्या लगता है कि stree 3 आएगी? मुझे तो लगता है कि हो ना हो पार्ट 3 में विलन अक्षय कुमार ही बनेगा। खैर आपको क्या लगता है कमेंट कर ज़रूर बताइएगा। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फ़ौरन कर लें। Thank you for watching.